हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Jay Shankar Jha और आप देख रहे हैं career point nawada by Jayshankar Jha. आज मैं आप सबों के लिए डिग्री part 2 एग्जामिनेशन 2021 जो hindi100 का परीक्षा हुआ है उसका answer key लेकर आया हूं। इससे पहले hindi50 और maithili50 का answer key अपलोड किया गया है और अभी मैं आप लोगों के लिए hindi100 का answer key लेकर आया हूं। थोड़ा लेट हूं, बहुत सारे चैनल के द्वारा कुछ गलत सही आंसर अपलोड कर दिए जाते हैं फटाफट में ताकि व्यू बढ़ जाए, लेकिन मैं ऐसा कभी नहीं करता हूं। थोड़ा लेट ही होगा लेकिन जो सही आंसर होगा वही। तो जिस जिस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा डाउट लगा उस क्वेश्चन को मैंने देखा, ढूंढा, उसके बाद मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर रहा हूं। तो मैं जो आंसर दे रहा हूं वो 100% ट्रू है। अगर आपको किसी भी प्रश्न में कोई भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, तो मैं फिर से देखकर आपको कंफर्म कर दूंगा। लेकिन वैसे ही मैं बता रहा हूँ ये 100% राइट आंसर है, इसमें किसी भी प्रश्न में कोई डाउट नहीं है, तो आप आराम से हमारे साथ आंसर मिला सकते हैं। तो आप अगर किसी दूसरे चैनल से मिला भी लिए हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप हमारे साथ रहिए और ये आंसर मिलाइए। अब बताइएगा आपका स्कोर कितना हुआ। सबसे लास्ट में आप जब एक एक क्वेश्चन को मिला लेंगे तो आप बताइएगा जो आपका स्कोर कितना हुआ। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ जो मेरा जो आंसर है वो बहुत हद तक सही है और 100% राइट है। चलिए तो आज का जो यह सेशन मैं स्टार्ट करता हूं और स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप हमारे चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे द्वारा दी गई किसी भी वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। और मैं बता दूं आप लोगों के लिए यह जो चैनल है वो पूरा एजुकेशनल है, इसमें किसी दूसरे वीडियो का शामिल होता नहीं है। इसमें आपको एजुकेशन से जुड़े हर एक मैटर पर वीडियो मिलेगा। बोर्ड और यूनिवर्सिटी के प्रिपरेशन मैं करवाता हूं। और अभी आप सेकंड पार्ट के एग्जाम दे रहे हैं, सब्सिडी का एग्जाम बचा हुआ है, उसके बाद थर्ड पार्ट है, तो आप हमारे साथ बने रहेंगे तो आपका प्रिपरेशन विल रहेगा। चलिए तो देखते हैं आज के एग्जाम में आए क्वेश्चन का सही उत्तर। पहला प्रश्न है इसका, समाज और धर्म शीर्षक रचना में अभिव्यक्ति हुआ है। समाज और धर्म शीर्षक रचना में अभिव्यक्ति हुआ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समाजवादी चिंतन का ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। दूसरा प्रश्न है, समाजवाद पुस्तक के लेखक कौन है? समाजवाद पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन ए दिया हुआ है संपूर्णानंद, बी में दिया हुआ है डॉक्टर देवराज, सी में दिया हुआ है महात्मा गांधी, डी दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि समाजवाद जो पुस्तक है इसका लेखक है कार्ल मार्क्स, जो कि ऑप्शन में कहीं दिया हुआ नहीं है। और मैं आप लोगों को बता दूं यह जो क्वेश्चन है एग्जाम का, यह बहुत ही घटिया क्वेश्चन यूनिवर्सिटी के द्वारा दिया गया। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यह क्वेश्चन कोई ऐसा है ही नहीं जो स्टूडेंट्स का प्रिपरेशन से मायने रखता है कि एक एक पार्ट से लगातार चार पांच क्वेश्चन उठा के दे दिया है, कोई चैप्टर्स उठा के डाल दिया है। लास्ट में आप देखिएगा तो पूरा क्वेश्चन जैसे वो इंग्लिश का स्टूडेंट्स हो या इंग्लिश हिंदी बता दिया तो हाँ ज़रूरी है दो चार क्वेश्चन दे देता है इंग्लिश का हिंदी में और हिंदी का इंग्लिश में, लेकिन उसमें पचास लगभग चालीस पचास क्वेश्चन इंग्लिश का हिंदी बताना था और हिंदी का इंग्लिश बताना था। जैसे बच्चों के लिए कोई क्वेश्चन सेट होता है और जो क्वेश्चन सेट करने वाले होते हैं उन्हें कुछ पता नहीं होता, ऐसा क्वेश्चन सेट किया गया है। तो क्वेश्चन बहुत ही घटिया यूनिवर्सिटी सेट किया गया टाइम के अभाव के कारण। वैसे यूनिवर्सिटी है ही सर्टिफिकेट प्रदान करने वाला। चलिए देखते हैं अब तीसरा जो प्रश्न है, अंतरिक्ष यात्रा पुस्तक के लेखक हैं, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा संपूर्णानंद, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। चौथा प्रश्न दिया, धर्म का स्थान गौनातिगौन हो गया है, प्रस्तुत पंक्ति उद्धृत है, तो समाज और धर्म में ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। पांचवा प्रश्न, मनुष्य का सबसे बड़ा पुरुषार्थ मोक्ष है, प्रस्तुत पंक्ति उद्धृत है, तो मोक्षदाता राम से। देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन मोक्षदाता राम से आया, अगला जो होगा वो कहाँ से है देखिए, समाज और धर्म शीर्षक रचना उद्धृत है, तो समाज और धर्म रचना जो उद्धृत है वो इसका सही उत्तर होगा सम्राट हर्षवर्धन से, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। सातवां प्रश्न, समाज और धर्म के लेखक है, तो संपूर्णानंद, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। आठवां प्रश्न, मोक्षदाता राम के लेखक है, तो महात्मा गांधी इसका आंसर हो जाएगा। नौवां प्रश्न, सीवी रमन सीवी रमन को नोबेल प्राइज कब मिला? तो सीवी रमन को नोबेल प्राइज 1930 ईस्वी में मिला था। अब देखिए दसवां प्रश्न फिर सीवी रमन से ही जुड़ा हुआ है। सीवी रमन को नोबेल प्राइज मिला था, तो सीवी रमन को नोबेल प्राइज रमन प्रभाव के लिए मिला था, जो कि पारदर्शी पदार्थ से जो पार करता है उसमें क्या मूवमेंट आता है उस पर उनका खोज था, तो उसके लिए नोबेल प्राइज मिला रमन प्रभाव की खोज के लिए। देखिए ग्यारहवां प्रश्न, रमन प्रभाव की खोज कब की गई? तो रमन प्रभाव की खोज 1930 ईस्वी में किया गया, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट है। बारहवां प्रश्न, विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो विज्ञान दिवस प्रत्येक साल अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। तेरहवां प्रश्न, सीवी रमन का जन्म हुआ था, तो सीवी रमन का जन्म जो है वो हुआ था सात सात नवंबर उन्नीस अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में, सात ग्यारह अट्ठासी को इनका जन्म हुआ था, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौदहवां प्रश्न है, मुश्किल है आज रमन की राह पर चलना शीर्षक रचना के लेखक हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर देवराज। देखिए अगला प्रश्न है, इन वीरों की जय पराजय की कथा ही महाभारत का प्रधान विषय है। सौंदर्य चेतना में नहीं है, विविधता में एकता नहीं है, मोक्षदाता राम में नहीं, इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें इनमें से कोई नहीं। चलिए सोलहवां प्रश्न दिया हुआ है, निबंध निकुंज में संकलित निबंधों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा आठ। चलिए सत्रहवां प्रश्न देखते हैं, निबंध निकुंज के संपादक हैं, तो निबंध निकुंज के संपादक हैं doctor Ramakant Jha, option B इसका बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए देखते हैं अब अठारहवां प्रश्न, अठारहवां प्रश्न स्वरूप देखिए शीर्षक रचना के रचनाकार है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विनोबा भावे, ऑप्शन डी दिया हुआ है। चलिए उन्नीसवां प्रश्न की तरफ। उन्नीसवां प्रश्न है, मैं मजदूर हूँ किस विधा की रचना है? मैं मजदूर हूँ यह निबंध है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बीसवां प्रश्न है, विविधता में एकता के रचनाकार हैं, तो इसका हो जाएगा आचार्य नरेंद्र देव। इक्कीसवां प्रश्न है, डॉक्टर देवराज की रचना है। डॉक्टर देवराज की रचना है रामायण महाभारत में सांस्कृतिक चेतना, ऑप्शन ए। बाईसवां प्रश्न है, महाकवि बाणभट्ट की सृष्टि और दृष्टि के लेखक है, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल। तेईसवां प्रश्न है, मोक्षदाता राम के रचनाकार है, तो मोक्षदाता राम के रचनाकार है महात्मा गांधी। यह क्वेश्चन रिपीट हुआ है, यह क्वेश्चन रिपीट हुआ है। चलिए देखते हैं चौबीसवां प्रश्न है, कोलार की खानों से अमेरिका की नई दुनिया तक जमीन की छाती फाड़ फाड़ कर मैंने चमकते लोहे से कठोर हीरा निकाला, यह पंक्ति किससे है? तो मैं मजदूर हूँ से, ऑप्शन ए। पच्चीसवां प्रश्न है, कितना सुंदर देश हमारा शीर्षक पुस्तक के लेखक हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा doctor Bhagwat Sharan Upadhyay, option B. छब्बीसवां प्रश्न है, इंडिया इन कालिदास के पुस्तक के लेखक, इसका हो जाएगा गुणाकर मूल्य, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। चलिए देखते हैं अब सत्ताईसवां प्रश्न। सत्ताईसवां प्रश्न है, सत्ताईसवां प्रश्न है न, इनमें से इनमें से बाणभट्ट का ग्रंथ कौन है? तो बाणभट्ट का ग्रंथ है हर्ष चरित, ऑप्शन सी। सर्वोदय संदेश पुस्तक के लेखक कौन है? सर्वोदय संदेश पुस्तक के जो लेखक होंगे इसका राइट आंसर जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा विनोबा भावे, ऑप्शन सी। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारतीय संस्कृति की कहानी पुस्तक के लेखक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा भगवत शरण उपाध्याय, ऑप्शन ए। तीसवा प्रश्न है, वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा 1904 ईस्वी में, ऑप्शन डी इसका सही है, सात अगस्त को हुआ था, सात अगस्त 1904 ईस्वी को हुआ था, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट है। इकतीसवां प्रश्न है, कादम्बरी के लेखक हैं, तो कादम्बरी के जो लेखक हैं वो है बाणभट्ट, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलिए देखते हैं बत्तीसवां प्रश्न। बत्तीसवां प्रश्न, हर्षचरित एक सांस्कृतिक अध्ययन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा doctor Vasudev Sharan Agarwal, option C. तैंतीसवां प्रश्न, डॉक्टर संपूर्णानंद का जन्म कहाँ हुआ था? तो डॉक्टर संपूर्णानंद का जन्म वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, डॉक्टर संपूर्णानंद विधानसभा सदस्य कब बने? देखिए इसका जो चारों ऑप्शन है, चारों ऑप्शन ही गलत है। डॉक्टर संपूर्णानंद कांग्रेस के टिकट से 1936 ईस्वी में चुनाव लड़े थे और 1955 में, 1936 में चुनाव लड़े कांग्रेस के टिकट से और तब विधानसभा के सदस्य बने और 1955 ईस्वी में ये यूपी के सीएम बने, यूपी के सीएम बने। तो देखिए उन्नीस सौ क्वेश्चन पूछ रहा है डॉक्टर संपूर्णानंद विधानसभा सदस्य कब बने, देखिए और इसमें 1936 कहीं दिया हुआ ही नहीं है, तो इसलिए इसका जो आंसर होगा वो कोई नहीं है, क्वेश्चन ही रॉन्ग है। चलिए देखते हैं पैंतीसवां प्रश्न, महाकवि बाणभट्ट की सृष्टि और दृष्टि शीर्षक निबंध उद्धृत है तो हर्षचरित एक सांस्कृतिक अध्ययन, ऑप्शन बी। छत्तीसवां प्रश्न है, बाणभट्ट किस राजा के दरबारी कवि थे? तो हर्षवर्धन के दरबार में ये दरबारी कवि थे, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। सैंतीसवां प्रश्न जो दिया है वो है महात्मा गांधी की माता का क्या नाम था? महात्मा गांधी की माता का नाम पुतलीबाई, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अड़तीसवां प्रश्न है, सत्याग्रह आंदोलन किन्होंने शुरू किया? तो सत्याग्रह आंदोलन महात्मा गांधी के द्वारा प्रारंभ किया गया था, तो इसलिए उसका आंसर हो जाएगा गांधी जी। उनचालीसवां प्रश्न है, संपूर्णानंद किस दल से जुड़े थे? तो संपूर्णानंद कांग्रेस से जुड़े थे, आप लोग पहले ही जान चुके हैं, 1936 में कांग्रेस के टिकट से विधानसभा के सदस्य बने थे। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न चालीसवां जो है वह है महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? तो महात्मा गांधी का जन्म गुजरात के पोरबंदर में हुआ था, इसलिए ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। इकतालीसवां, जीवन में सत्य के प्रयोग आत्मकथा है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। बयालीसवां प्रश्न, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को संघ की राजभाषा घोषित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा 343, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। सभी के सभी आंसर जो है वो राइट है। चलिए देखते हैं तैंतालीसवां प्रश्न, प्रारूप तैयार करने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो प्रारूप तैयार करने की क्रिया को हम प्रारूपण कहते हैं, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। चौवालीसवां प्रश्न है, संक्षेपण मूल अनुच्छेद के कितने हिस्से के बराबर होना चाहिए? तो संक्षेपण मूल अनुच्छेद के एक तिहाई होना चाहिए, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। आंसर देने में थोड़ा लेट जरूर हो गया है, लेकिन आंसर सभी के सभी सही है। क्वेश्चन भी थोड़ा लेट से मिला, लेकिन होता क्या है तो पूरे दिन बैच रहता है तो समय का थोड़ा अभाव है, इसलिए थोड़ा लेट हो गया। हिंदी 50 मैथिली 50 का भी डालना पड़ा, तो क्योंकि ऑफलाइन क्लास चलता है और मैं जो भी वीडियो डालता हूँ ऑथेंटिक होता है, कहीं से किसी का कॉपी पेस्ट नहीं होता है और अपना मेहनत से मैं आप लोगों के लिए कंटेंट बनाता हूँ और आप लोगों के लिए डालता हूँ। अगर आप हमारा हिंदी 100 का वीडियो देख कर गए होंगे ना तो आपका एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा हुआ होगा, लेकिन मैं आप, मैं फिर भी मानता हूँ जो थोड़ा प्रॉब्लम हुआ होगा, इसलिए प्रॉब्लम हुआ होगा क्योंकि इसमें मुझे इतना उम्मीद नहीं था जो हिंदी को इंग्लिश में और इंग्लिश में हिंदी के लिए इतना सारा क्वेश्चन दे देगा, तो बहुत सारा क्वेश्चन दे दिया ऐसा, तो थोड़ा प्रॉब्लम हुआ होगा, लेकिन फिर भी चलिए, तो बोर्ड का ही गलती है तो क्या करेंगे। पैंतालीसवां प्रश्न, टिप्पण की भाषा होती है, तो टिप्पण की भाषा होती है सरल, ऑप्शन ए इसका होगा। चलिए देखते हैं छियालीसवां प्रश्न, किसी विस्तृत विषय को संक्षेप में लिखना कहलाता है संक्षेपण। संक्षेपण में वन थर्ड वर्ड लिखना होता है जो भी विषय वस्तु दिया होता है, और एक अच्छा सा आपको चुनना होता है उस टॉपिक का नाम, शीर्षक देना होता है। सैंतालीसवां प्रश्न, सरकारी सूचना और आदेशों को कहाँ प्रकाशित किया जाता है? तो राजपत्र में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अड़तालीसवां प्रश्न, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस प्रत्येक साल चौदह सितंबर मनाया जा, को मनाया जाता है क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को इन्हें राजभाषा के रूप में हिंदी को मिला था। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट है। राजभाषा का अर्थ है, राजभाषा का अर्थ होता है राज्य की भाषा। जो भी आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं वो भी इस वीडियो को देख सकते हैं क्योंकि उनका एग्ज़ाम कल होने वाला है, तो आपका आपको एक आइडिया हो जाएगा जो एग्ज़ाम का पैटर्न कैसा रहने वाला है। तो इक्यावनवा प्रश्न, संविधान के अष्टम अनुसूची में शामिल भाषा है तो मैथिली जो 2004 में शामिल किया गया है। आपके लिए मैं एक एक कॉन्सेप्ट दे देता हूँ जो कब कैसे क्या हुआ है, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। एक एक क्वेश्चन का आंसर राइट है। और मिला हिंदी भारत की क्या है? तो हिंदी भारत की राजभाषा है। भारत बहुत सारे लोग जानते हैं जो हिंदी भारत का जो है राष्ट्रभाषा है। तो मैं आप लोगों को बता दूं हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा नहीं है, क्योंकि भाषा के लिए एक बार भारत में आंदोलन प्रारंभ हो गया था जो नहीं तेलुगु खास करके जो इन्हें राष्ट्रभाषा बनाया जाए, लेकिन हम लोग जानते हैं जो हिंदी का कितना व्यापक प्रभाव है, तो इसलिए हिंदी को राष्ट्रभाषा न करके, क्योंकि आंदोलन प्रारंभ हो गया था, राजभाषा के रूप में मान्यता दे दिया गया है। तिरपनवा प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस जो है वो 21 फरवरी को मनाया जाता है मातृभाषा को बढ़ावा देने के लिए। तो हमें अपने मातृभाषा में ही अपना बात को रखना चाहिए हमेशा, जब तक कि कोई ऐसा ज़रूरी ना हो। चलिए चलिए अब आप लोगों को वर्ड मीनिंग पढ़ाते हैं, क्योंकि अब यहाँ से लगातार वर्ड मीनिंग ही है। अब देखिए अभी तक तिरपन क्वेश्चन पाठ्य पुस्तक से, वो भी <clears throat> कैसा कैसा क्वेश्चन था, और अब यहाँ से लगातार इंग्लिश हिंदी हिंदी इंग्लिश करके डाल दिया है। टाइम नहीं होगा या ऐसा मैनेजमेंट नहीं कर पाया होगा जो अब एग्जाम लेने का है, तो कुछ ना कुछ छाप दिया। ऐसा ही हमको लगता है। आप लोगों को क्या लगता है आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप लोग यूनिवर्सिटी के काम से कितने खुश हैं। चौवन का जो प्रश्न है, ड्राफ्टिंग का हिंदी अनुवाद है, तो ड्राफ्टिंग का जो हिंदी अनुवाद होता है वो होता है प्रारूपण, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। पचपनवा जो क्वेश्चन देखिए, मेमोरेंडम का हिंदी क्या होता है? तो मेमोरेंडम का हिंदी होता है ज्ञापन, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। छप्पन क्या है, नोटिंग को हिंदी में क्या कहते हैं? तो नोटिंग को हिंदी में टिप्पण कहते हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। इसमें कुछ बताने का तो है नहीं, डायरेक्ट आप लोगों को आंसर बता देता हूँ। चलिए संतावनवा प्रश्न, प्रथम राजभाषा आयोग का गठन हुआ था, तो प्रथम राजभाषा आयोग का गठन जो था वो 1955 ईस्वी में किया गया था, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अंठावनवा प्रश्न है, प्रथम राजभाषा आयोग में कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी? प्रथम राजभाषा आयोग में कुल सदस्यों की संख्या, इस क्वेश्चन के लिए मैं श्योर नहीं हूँ, तो अभी मैं इस क्वेश्चन को छोड़ देता हूँ, मैं कमेंट में पिन ट्वीट कर दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं, या आप लोगों को पता है, अगर आप लोग श्योर हैं तो आप लोग ज़रूर कमेंट में हमें बताइए। देखिए मुझे इस क्वेश्चन के बारे में उतना श्योरिटी नहीं है, इसलिए मैं अभी तो मुझे पता है <clears throat> जो तीस होता है, बीस लोकसभा से और दस राज्यसभा से, लेकिन उस टाइम क्या था जब राजभाषा आयोग का हुआ था गठन, तो ठीक है, तो देख लेता हूँ फिर मैं आप लोगों को बता दूंगा। उनसठवां है चांसलर, चांसलर का हिंदी अनुवाद क्या होता है? चांसलर का जो हिंदी अनुवाद होता है वो होता है कुलपति, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। देखिए साठवां प्रश्न है प्रोफेसर, प्रोफेसर का हिंदी अनुवाद, तो प्रोफेसर का हिंदी अनुवाद ऑप्शन ए दिया हुआ है प्राचार्य, उपचार्य, प्रधानाचार्य, डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि प्रोफेसर का हिंदी होता है प्राध्यापक, प्राध्यापक होता है इनका हिंदी, और आपका ऑप्शन में कहीं प्राध्यापक दिया हुआ नहीं है, इसलिए प्रोफेसर का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। चलिए देखते हैं अगला इकसठवां प्रश्न, रजिस्ट्रार का हिंदी अनुवाद है। तो रजिस्ट्रार का जो हिंदी अनुवाद होता है वो होता है कुल सचिव, ऑप्शन बी। बासठवां प्रश्न है प्रॉक्टर का हिंदी अनुवाद क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कुलानुशासक। तिरसठवां प्रश्न है प्रमोशन का हिंदी अनुवाद, तो प्रमोशन का हिंदी अनुवाद होता है प्रोन्नति, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। चौंसठवां प्रश्न है सिलेबस का हिंदी अनुवाद क्या होता है? सिलेबस का हिंदी अनुवाद होता है पाठ्यक्रम, हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है, और आराम से मिलाइए, कोई टेंशन नहीं है। और आप लोगों का एग्ज़ाम हो चुका है, अब अगला एग्ज़ाम सब्सिडी का होगा, उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए अगर आप कॉमर्स के छात्र हैं तो। पैंसठवां प्रश्न सर्कुलर, सर्कुलर का हिंदी अनुवाद क्या होता है? तो सर्कुलर का हिंदी अनुवाद होता है परिपत्र। चौदह दिसंबर को है आप लोगों का इकोनॉमी का, और उसका वीडियो बहुत जल्द आप लोगों के लिए लगातार लाऊंगा, ताकि आप लोगों का जो प्रिपरेशन है वो सौ में सौ आ जाए, वो भी बहुत कम टाइम में और कम मेहनत में। छियासठवां प्रश्न है रिकॉर्ड का हिंदी अनुवाद है, तो रिकॉर्ड का हिंदी अनुवाद होगा, रिकॉर्ड का हिंदी अनुवाद हो जाएगा अभिलेख, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है एक्ट का हिंदी अनुवाद, तो एक्ट का जो हिंदी अनुवाद होता है वो होता है नियम, कानून। अड़सठवां प्रश्न है स्टैचू का हिंदी अनुवाद क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संवेदी, ऑप्शन ए दिया हुआ है। उनसठ उनहत्तरवां प्रश्न इंडोर्समेंट का हिंदी अनुवाद, इंडोर्समेंट का हिंदी अनुवाद होता है पृष्ठांकन, ऑप्शन सी राइट आंसर है। सत्तरवां प्रश्न नोटिफिकेशन का हिंदी अनुवाद, नोटिफिकेशन का हिंदी अनुवाद होता है अधिसूचना। इकहत्तरवां प्रश्न है रिपोर्ट का हिंदी अनुवाद, तो रिपोर्ट का हिंदी अनुवाद होता है प्रतिवेदन। बहत्तरवां प्रश्न है गजट का हिंदी अनुवाद होता है, गजट का होता है राजपत्र, बहत्तर का ए। तिहत्तरवां प्रश्न है, ग्रांट का हिंदी अनुवाद, तो ग्रांट का हो जाएगा अनुदान, गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है अनुदान। एडजस्टमेंट का हिंदी अनुवाद होता है समायोजन, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। पचहत्तरवां प्रश्न है, कन्वेनर, कन्वेनर का हिंदी अनुवाद क्या होता है? तो संयोजक होता है, ऑप्शन ए में दिया हुआ है। छिहत्तरवां प्रश्न है, कोऑर्डिनेटर का हिंदी अनुवाद समन्वयक होता है, ऑप्शन ए इसका है। सतहत्तरवां प्रश्न, लाइसेंस का हिंदी अनुवाद, तो लाइसेंस का हिंदी अनुवाद हो जाएगा अनुज्ञा पत्र, ऑप्शन ए। अठहत्तरवां प्रश्न है, बिल का हिंदी अनुवाद, तो बिल का हिंदी अनुवाद होता है विपत्र, ऑप्शन ए दिया हुआ है। उनासीवां प्रश्न है, क्षेत्राधिकार का अंग्रेजी अनुवाद है, तो क्षेत्राधिकार का अंग्रेजी अनुवाद होता है जुरिडिक्शन, यानी कि ऑप्शन ए। अस्सीवां प्रश्न है, विक, विकस, विकसनशील का अंग्रेजी अनुवाद, इसका होगा डेवलपिंग। इक्यासीवां प्रश्न है, प्रतिनियुक्ति का अंग्रेजी अनुवाद होता है डेपुटेशन, यानी कि इक्यासी का हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, विशेषज्ञ का अंग्रेजी अनुवाद होता है, तो विशेषज्ञ का अंग्रेजी अनुवाद होता है expert, option C right answer है। तिरासीवां प्रश्न है, निर्यात का अंग्रेजी अनुवाद, तो निर्यात का अंग्रेजी अनुवाद होता है एक्सपोर्ट, आयात का इंपोर्ट होता है। राजदूत, राजदूतावास का अंग्रेजी अनुवाद होता है एम्बेसी, ऑप्शन सी। विवरणिका का अंग्रेजी अनुवाद क्या होता है? तो विवरणिका का अंग्रेजी अनुवाद होता है ब्रूचर, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। छियासीवां प्रश्न है, साक्षरता का अंग्रेजी अनुवाद है, तो साक्षरता का अंग्रेजी अनुवाद होता है लिटरेसी, ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। सतासीवां प्रश्न है, राष्ट्रवाद का अंग्रेजी अनुवाद होता है नेशनलिज्म, ऑप्शन सी। अट्ठासीवां संसद का अंग्रेजी अनुवाद, तो संसद का अंग्रेजी अनुवाद जो होगा वो हो जाएगा पार्लियामेंट, जैसे एमपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। नवासी में राजदूत का अंग्रेजी अनुवाद है, तो राजदूत का अंग्रेजी अनुवाद हो जाएगा एम्बेसडर। नब्बे पत्रिका का अंग्रेजी अनुवाद, पत्रिका का हो जाएगा यहाँ पे जर्नल, ऑप्शन सी। संस्थापक का अंग्रेजी अनुवाद होता है फाउंडर, ऑप्शन ए। चलिए इस पूरा का पूरा तो इसमें दे दिया है। वर्ड मीनिंग, संविधान सभा द्वारा हिंदी को भारत की राजभाषा बनने का निर्णय उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में लिया गया था। तिरानवेवां प्रश्न है, संविधान की किस अनुसूची में भारतीय भाषाओं संबंधित है? तो आठवीं अनुसूची में भाषा को रखा गया है। चौरानवे अनुच्छेद एक सौ बीस संबंधित है, तो संसद की भाषा से, ऑप्शन ए। पंचानवेवां प्रश्न है, जिस भाषा के माध्यम से व्यापक जनता से संपर्क किया जा सकता है वो भाषा होता है संपर्क भाषा, ऑप्शन ए। छियानवेवां प्रश्न, राजभाषा संकल्प कब पारित हुआ? तो उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। संतानवे मीडिया की भाषा को के विषय में सत्य कथन है तो इसका हो जाएगा सहज और सरल भाषा, ऑप्शन ए। अंठानवेवां प्रश्न, अच्छे पत्र के गुण होना चाहिए, सहज भाषा शैली, सही विचारों की स्पष्टता, संक्षिप्तता, तो उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कार्यालय ज्ञापन को कहा जाता है तो इसका हो जाएगा संस्मरण स्मरण पत्र। और लास्ट क्वेश्चन है, प्रस्तावना का अंग्रेजी अनुवाद होता है प्रिम्बल, ऑप्शन सी दिया हुआ है। तो ये थे 100 के 100 प्रश्न के उत्तर आप लोग मिला लिए होंगे और आप लोग बताइए कमेंट में जो आप लोगों का कितना स्कोर गया है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, तो क्योंकि आप लोगों का जो आगे का एग्ज़ाम है उसके लिए मैं आप लोगों के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट objective डालूंगा जो कि एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी बेहतर होगा। और यह चैनल वैसे भी एजुकेशन से है और इस पर कंपटीशन का भी बहुत बहुत अच्छा वीडियो डाला जाता है, तो आप हमारे साथ बने रहेंगे तो आप देश दुनिया में होने वाले किसी भी जो घटना होगा जो आप लोगों को लिए जानना जरूरी होगा उसे अपलोड किया जाएगा। तो आप हमारे साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। चलिए अभी के लिए मैं आप सबसे विदा लेता हूँ। जय हिंद।